अभी हम लोग Science के दो बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें कि एक है Latent Heat और दूसरा है Regelation। आपके क्लास के Science और Maths के ऐसे बहुत सारे एजुकेशनल कंटेंट आपको इन्फिनिटी लर्न पर मिल जाएंगे, जिनकी मदद से आप किसी भी कॉन्सेप्ट को बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं और एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। इन कोर्सेज पर मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए। कूपन कोड डी जी टेन का यूज़ करके आप एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट भी पा सकते हैं, जो कि केवल पहले टू हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए ही अवेलेबल है। Latent Heat को समझने के लिए आप एक छोटा सा एक्टिविटी कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको आइस के कुछ टुकड़े लेने हैं और उसको ग्लास बीकर में डाल देना है, जैसा कि इस फिगर में दिखाया गया है। उसके बाद एक थर्मोमीटर लेना है और उसके बल्ब को आइस में डाल देना है, ताकि जब ज़रूरत पड़े आप इसका टेम्परेचर मेजर कर सकें। उसके बाद इस बीकर को स्टैंड पर रख देना है और उसको हीट देना है। उसको बर्नर की मदद से गर्म करना है। आपको हर मिनट टेम्परेचर को रिकॉर्ड करते जाना है। जैसे जैसे आइस को हीट मिलेगा ये मेल्ट करने लगेगा और आइस और वाटर का मिक्सचर बनने लगेगा। आपको इसको स्टीर करते रहना है, इसको मिलाते रहना है। आइस मेल्ट होने के बाद भी आपको हीटिंग करते रहना है और जितना भी डेटा आपको मिलता है उसकी मदद से आपको temperature versus time graph draw करना है। अभी हम लोग टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ भी देखेंगे और उसका क्या सिग्निफिकेंस है इसको भी समझेंगे। इस एक्टिविटी को ध्यान से ऑब्जर्व करने पर आपको पता चलेगा कि जब तक आइस पूरी तरह से मेल्ट नहीं हो जाता है तब तक उसका टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस ही बना रहता है। उसको हीट देने के बाद भी उसका टेम्परेचर नहीं बढ़ता है। आइस का वाटर में कन्वर्जन हो जाने के बाद भी अगर हम उसको हीट करते रहते हैं तब उसका टेम्परेचर बढ़ना शुरू करता है और उसका टेम्परेचर बढ़कर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस हो जाता है। इस टेम्परेचर पर वाटर स्टीम में कन्वर्ट होना शुरू कर देता है और ये टेम्परेचर यानी कि हंड्रेड डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर तब तक बना रहता है जब तक वाटर पूरी तरह से स्टीम में कन्वर्ट नहीं हो जाता है। यही चीज़ हम लोग इन दोनों फिगर से भी समझ सकते हैं। आइस को गर्म करने के बाद जब तक वो पूरी तरह से लिक्विड वाटर में कन्वर्ट नहीं हो जाता तब तक उसका टेम्परेचर कांस्टेंट बना रहता है। इसके बाद भी अगर हम लोग गर्म करते रहते हैं तब उसका टेम्परेचर बढ़ना शुरू करता है और टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। इसके बाद और हीट देने के बाद भी टेम्परेचर बढ़ना बंद कर देता है। टेम्परेचर तब तक कांस्टेंट बना रहता है जब तक लिक्विड वाटर पूरी तरह से वाटर वेपर में कन्वर्ट नहीं हो जाता। एक्टिविटी से जो आपको टेम्परेचर टाइम ग्राफ मिलेगा वो कुछ ऐसा दिखेगा। अब चलिए इसको स्टडी कर लेते हैं। यहाँ पर एक्स एक्सिस पर टाइम को लिया गया है और वाई एक्सिस पर टेम्परेचर को लिया गया है। मान लेते हैं बीकर में जो हमने आइस रखा था उसका टेम्परेचर ज़ीरो से भी कम था। स्टार्ट हम लोग यहाँ से करेंगे। अब उसको हीट देना शुरू किए तो उसका टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ेगा और टेम्परेचर ज़ीरो तक पहुंचेगा। टेम्परेचर ज़ीरो पहुंचने के बाद भी अगर आप गर्म करते रहते हैं, उसको हीट देते रहते हैं तो उसका टेम्परेचर बढ़ना बंद कर देगा। टेम्परेचर तब तक नहीं बढ़ेगा जब तक आइस पूरी तरह से मेल्ट नहीं हो जाता। एक बार जब आइस मेल्ट हो जाएगा पूरी तरह से तब उसके बाद उसका टेम्परेचर बढ़ना शुरू करेगा और टेम्परेचर तब तक बढ़ता रहेगा जब तक टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस तक नहीं पहुँच जाता। एक बार जब टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाएगा, उसके बाद फिर से ये बढ़ना बंद कर देगा और टेम्परेचर तब तक कांस्टेंट बना रहेगा जब तक पूरा लिक्विड वाटर वाटर वेपर में कन्वर्ट नहीं हो जाता। इस ग्राफ में लाइन ए बी जो हमें दिख रहा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो लाइन दिख रहा है, वो आइस से वाटर में कन्वर्जन को रिप्रेजेंट करता है। जब आइस को हीट किया जाता है तो ये ज़ीरो डिग्री के कांस्टेंट टेम्परेचर पर मेल्ट होने लगता है और वाटर में कन्वर्ट होने लगता है। इस दौरान आइस सभी हीट को एब्जॉर्ब करते रहता है और ये एब्जॉर्प्शन तब तक चलते रहता है जब तक आइस पूरी तरह से वाटर में कन्वर्ट नहीं हो जाता। आइस से लिक्विड वाटर में ट्रांजिशन के दौरान ये जो कांस्टेंट टेम्परेचर बना रहता है, उस कांस्टेंट टेम्परेचर को मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस कहते हैं। इसको हम एमपी से डिनोट कर सकते हैं, मेल्टिंग पॉइंट, और आइस का मेल्टिंग पॉइंट ज़ीरो डिग्री सेल्सियस होता है। अच्छा, यहाँ पे एक क्वेश्चन सामने आता है। अभी हमने देखा कि ट्रांजिशन के दौरान जब वाटर अपने सॉलिड फेज से लिक्विड फेज में आ जाता है तो वो हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है, उसके बाद भी उसका टेम्परेचर नहीं बढ़ता है। इस दौरान आइस जितने हीट को एब्जॉर्ब किया उस हीट का आखिर होता क्या है, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। देखिए, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। जितना हीट टाइम ए से बी के बीच में एब्जॉर्ब किया जाता है, उसी हीट के कारण सॉलिड आइस के एटम्स और मॉलिक्यूल्स के बीच के बॉन्ड्स कमज़ोर होते हैं और सॉलिड आइस लिक्विड फेज में कन्वर्ट हो पाता है। यही हीट जो कि कांस्टेंट टेम्परेचर के दौरान एब्जॉर्ब कर लिया गया था, जब सॉलिड आइस लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा था, उसी हीट को Latent Heat ऑफ फ्यूजन कहा जाता है। Latent Heat ऑफ फ्यूजन उस हीट को कहते हैं जिसके कारण टेम्परेचर तो नहीं बढ़ता है, लेकिन वाटर अपने सॉलिड फेज से लिक्विड फेज में कन्वर्ट हो जाता है। Latent Heat ऑफ फ्यूजन से एक और टर्म निकल कर आता है, specific latent heat of fusion. देखिए, एग्जैक्टली सेम टर्म है, लेकिन उसके पहले बस स्पेसिफिक लगा हुआ है। फिजिक्स में स्पेसिफिक का मतलब होता है फॉर यूनिट मास। अगर हम यूनिट मास के लिए Latent Heat ऑफ फ्यूजन को डिफाइन कर दें तो उसी को कहेंगे specific latent heat of fusion. इसको डिफाइन करने के लिए बोल सकते हैं the amount of heat energy absorbed at constant temperature by unit mass. आ गया ना यहाँ पे unit mass. By unit mass a solid to convert into liquid phase is called the specific latent heat of fusion. अगर हमारे पास यूनिट मास ऑफ आइस है, मान लेते हैं हमारे पास वन के जी आइस है, इस वन के जी आइस को वन के जी वाटर में कन्वर्ट करने में जितना हीट एब्जॉर्ब हो जाएगा उस हीट को कहेंगे specific latent heat of fusion. एक बार जब पूरा आइस वाटर में कन्वर्ट हो जाता है तो उसका टेम्परेचर फिर से बढ़ने लगता है और उसका टेम्परेचर बढ़ते बढ़ते 100 डिग्री सेल्सियस पर जाकर रुक जाता है। इस ग्राफ में जो लाइन बी सी है वो इसी टेम्परेचर इंक्रीज को दिखाता है। यहाँ पर टेम्परेचर 0 डिग्री से बढ़कर 100 डिग्री सेल्सियस हो गया। 100 डिग्री पर पहुंचने के बाद वाटर फिर से एब्जॉर्ब किए गए हीट एनर्जी को वाटर के मॉलिक्यूल्स को ब्रेक करने के लिए इस्तेमाल करने लगता है और इस वजह से लिक्विड वाटर कन्वर्ट होके गैसियस स्टेट में आ जाता है। इस ट्रांसफॉर्मेशन के दौरान भी एक फेज से दूसरे फेज में कन्वर्जन होता है, हीट एनर्जी भी एब्जॉर्ब होता है, लेकिन टेम्परेचर नहीं बढ़ता है। यही कांस्टेंट टेम्परेचर जिस पर लिक्विड गैसेस स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है, इसी टेम्परेचर को लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। बॉइलिंग पॉइंट को बीपी से डिनोट कर सकते हैं और वाटर के लिए बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस होता है। जो हीट एनर्जी इस कांस्टेंट टेम्परेचर के दौरान एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, जिसके कारण वाटर अपने लिक्विड स्टेट से गैसेस स्टेट में चली जाती है, उसी हीट एनर्जी को Latent Heat ऑफ वेपराइजेशन कहा जाता है। अगर हम ग्राफ में देखें तो टाइम सी और टाइम डी के बीच में जितना हीट एब्जॉर्ब किया गया, जिसके कारण से टेम्परेचर तो नहीं बढ़ा लेकिन वाटर का स्टेट चेंज हो गया, उसी हीट को कहेंगे latent heat of vaporization. Latent heat of vaporization से ही एक और टर्म निकल कर आता है, that is specific latent heat of vaporization. ये भी वही चीज़ है, बस इसको यूनिट मास के लिए डिफाइन किया गया है। इसको डिफाइन करने के लिए हम लिख सकते हैं the amount of heat energy absorbed at constant temperature by unit mass of a liquid to convert into gaseous phase is called specific latent heat of vaporization. अगर इस पॉइंट ऑफ टाइम पर हमारे पास unit mass of liquid water है, मान लेते हैं हमारे पास वन के जी लिक्विड वाटर है, इस वन के जी लिक्विड वाटर को वन के जी वाटर वेपर में कन्वर्ट करने में जितना हीट एब्जॉर्ब होगा उस हीट को specific latent heat of vaporization कहा जाएगा।
इस वाले टेबल में हमें कई सब्सटेंस और उनके मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, उनका specific latent heat of fusion और specific latent heat of vaporization दिया गया है। ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इससे हमें बहुत कुछ पता चलता है। जैसे कि वाटर या आइस का मेल्टिंग पॉइंट ज़ीरो डिग्री सेल्सियस है, इसका मतलब ये हुआ कि इसी टेम्परेचर पर आइस वाटर में कन्वर्ट होता है। वाटर का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस है, इसका मतलब ये हुआ कि इसी टेम्परेचर पर वाटर बॉईल करता है और वाटर से वाटर वेपर में कन्वर्जन होता है। वाटर का specific latent heat of fusion 333 kilo joule पर केजी है। इसका मतलब ये हुआ कि एक केजी आइस को एक केजी वाटर में कन्वर्ट करने के लिए, कांस्टेंट टेम्परेचर पर कन्वर्ट करने के लिए 333 किलो जूल हीट की जरूरत पड़ेगी। हीट का ये रिक्वायर्ड क्वांटिटी कैलोरी पर ग्राम में भी दिया गया है, दैट इज 80 कैलोरी पर ग्राम। उसी तरह से वाटर का specific latent heat of vaporization 2256 kilo joule पर केजी दिया गया है। इसका मतलब ये हुआ कि एक केजी लिक्विड वाटर को एक केजी वाटर वेपर में कन्वर्ट करने के लिए 2256 किलो जूल हीट की जरूरत पड़ेगी। ये डेटा भी कैलोरी पर ग्राम में दिया गया है, दैट इज 540 कैलोरी पर ग्राम। जैसे हमने वाटर के लिए सभी टर्म्स को डिस्क्राइब किया, उसी तरह से आप बाकी के सब्सटेंस के लिए भी सभी टर्म्स का इंपॉर्टेंस समझ सकते हैं।
अब हमें समझना है व्हाट इज़ Regelation. बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, आसानी से आप समझ जाएंगे। आपने बर्फ़ का गोला बनाते हुए ज़रूर देखा होगा। इसके लिए सबसे पहले आइस स्लैब को श्रेड किया जाता है, बर्फ़ के छोटे-छोटे टुकड़े बनाए जाते हैं। उसके बाद इन टुकड़ों को एक स्टिक के राउंड प्रेशराइज कर दिया जाता है और ये फिर से सॉलिड हो जाता है, फिर से रिजिड हो जाता है। आपके मन में ज़रूर ये सवाल आता होगा कि जब आइस स्लैब को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दिया जाता है तो वापस ये सॉलिड कैसे बन जाता है, ये टूटकर गिरता क्यों नहीं है। यही सेम फिनोमेनन हम लोग एक एक्टिविटी के थ्रू भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक आइस स्लैब लेना है और उसको दो सपोर्ट्स की मदद से टेबल पर रख देना है। उसके बाद एक पतला सा मेटल वायर लेना है और उसके दोनों एंड्स पर इक्वल वेट्स बांध देना है और मेटल वायर को इस आइस स्लैब के क्रॉस रख देना है। आप देखेंगे कि जैसे जैसे समय बीतेगा मेटल वायर इस आइस स्लैब को काटते हुए नीचे की तरफ बढ़ते जाएगा और एक समय ऐसा आएगा जब मेटल वायर पूरी तरह से इसको क्रॉस करके नीचे गिर जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिजल्ट। ये जो मेटल वायर हमने लटकाया था ये आइस स्लैब के बीचों बीच से निकल गया इसको पेनिट्रेट करते हुए, लेकिन आइस स्लैब फाइनली आपको दो पार्ट्स में नहीं मिलेगा। अंत में ये आइस स्लैब आपको एज अ सिंगल पीस ही मिलेगा। ऐसा इसीलिए क्योंकि जब ये मेटल वायर आइस स्लैब पर प्रेशर लगाता है तो उस प्रेशर के कारण आइस का मेल्टिंग पॉइंट ज़ीरो से कम हो जाता है। इसका मतलब ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर ही आइस वाटर में कन्वर्ट हो जाता है। इसको एक्स्ट्रा हीट की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, प्रेशर के कारण ही ये कन्वर्जन हो जाता है। लेकिन जैसे ये मेटल वायर नीचे जाता है ऊपर का प्रेशर रिमूव हो जाता है और मेल्टिंग पॉइंट जो पहले कम हो गया था वापस से ज़ीरो डिग्री सेल्सियस हो जाता है। इस कारण से आइस जो वाटर में कन्वर्ट हुआ था वो वाटर फिर से आइस में कन्वर्ट हो जाता है। अप्लाइड प्रेशर के कारण आइस का वाटर में कन्वर्जन हो जाना और प्रेशर के हटते ही वाटर का वापस से आइस में कन्वर्जन हो जाने के फिनोमेनन को ही Regelation कहा जाता है। इसको डिफाइन करने के लिए हम बोल सकते हैं the phenomenon in which ice converts to liquid due to applied pressure and then reconverts to ice once the pressure is removed called Regelation. ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अगर पूछा जाए Regelation क्या होता है तो आप इसको लिख सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको Latent Heat और Regelation अच्छे से समझ में आ गया होगा। इन्फिनिटी लर्न के कोर्सेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको जरूर चेक कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।